अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वाइट chole की रेसिपी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने देखिए chole ले लिए हैं, तकरीबन ये मैंने 250 ग्राम chole लिए हैं। इनको मैंने ओवरनाइट जो है भिगो के रखा है। अगर आप चाहें तो, अगर आपको रात में बनाना है तो आप इसको सुबह में भिगो के रख सकते हैं। अब मैं इसको कुकर में डाल दूँगी और इसमें जो है पानी रख दूँगी जितना मुझे उबालने के लिए रखना है, क्योंकि मैंने इसको ओवरनाइट भिगो के रखा है तो इसमें कम पानी लगेगा उबलने में। अब मैंने इसको उबालने के लिए पानी तो रख दिया है, मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक। वन टीस्पून इसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ। अब इसे ऐड करने के बाद मैं इसमें चार से पाँच सीटी लगा लूँगी। अगर आप इसको भिगो के नहीं रखेंगे तो आपको इसमें बहुत सीटी लगानी पड़ेंगी। तो यहाँ पर देखिए सीटी लग रही है, मैं आपको मसाले समझा देती हूँ। यहाँ पर ले लिया है मैंने लाल मिर्च का पेस्ट। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर यूज़ करें। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। अब वन टीस्पून इसमें मैं ऐड करूँगी हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से जो है उसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पर हल्दी पाउडर मैंने ऐड कर दिया है। फिर मैं कर रही हूँ दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर ऐड। मैं जितने भी ये सारे सामान हैं, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, सब घर के पिसे हुए ले रही हूँ। इससे जो है और अच्छा टेस्ट आता है खाने में। आप भी मार्केट से लाने के बजाय घर के ही मसाले यूज़ करें, इससे टेस्ट भी अच्छा होता है, मिलावट भी नहीं होती कोई। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी गरम मसाले का पाउडर। अब मैंने इसमें सारे मसाले जो है मिक्स कर दिए हैं। फिर लास्ट में मैं ऐड करूँगी इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख दें। और मैंने छोलों में भी नमक डाला है तो नमक थोड़ा कम रखेंगे। अब मैंने आपको सारे मसाले जो हैं बता दिए हैं। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ प्याज। दो मीडियम साइज़ की प्याज थी मेरे पास, उसको मैंने कट कर लिया है। ज़्यादा बारीक कट नहीं करना, मैंने इसको सिर्फ ऐसे ही मोटा मोटा थोड़ा सा कट कर लिया है। आप चाहें तो प्याज को पीस के भी यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने एक भगोने में डाल दिया है तेल। एक जगह मेरे chole जो हैं उबलने हैं। फिर मैं पहले मसाला भून लूँगी साथ ही में। अगर हम ऐसे साथ साथ काम करेंगे तो काम बहुत जल्दी हो जाएगा। तो एक तरफ chole उबल रहे हैं, एक तरफ मसाला भून के उसको हम तैयार करेंगे। फिर मैंने यहाँ पर देखिए वन टीस्पून इसमें ऐड कर दिया है ज़ीरा। ज़ीरे को हल्का ब्राउन होने देंगे। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी तेज़पात के पत्ते। दो इसमें तेज़पात के पत्ते ऐड कर रही हूँ। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी कटी हुई प्याज। इसको हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा ट्रांसपेरेंट रखना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है इसको। फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने काट लिए हैं। टमाटर की क्वांटिटी इसलिए थोड़ी ज़्यादा रखी है क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है छोलों में, बहुत ही मज़े के लगते हैं ये डलने के बाद, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा ऐड कर रही हूँ टमाटर। तो मैंने यहाँ पर ये कट कर लिए हैं। अब प्याज देखिए हल्की हल्की मुरझाने लगी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी सारे मसाले जो मैंने कटोरी में मिक्स करके रखे थे। इन सारे मसाले डालने के बाद जो है मैं अच्छे से इसको भून लूँगी और अच्छे से जो है इसको मिक्स कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं जब प्याज मुरझाने लगी थी जब भी मैंने इसमें सारे मसाले जो है ऐड कर दिए हैं, ज़्यादा उसको ब्राउन नहीं किया। तो आपको भी ऐसे ही करना है। और अब हम जो है मसाले को अच्छे से भून लेंगे। हमें इसको तब तक भूनना है जब तक इसका ऑयल जो है रिलीज़ नहीं हो जाता अच्छे से। और अगर ये चिपकने लगे तो आप इसमें हल्का हल्का सा पानी डाल के इसको भून लें।
अब आप देख सकते हैं मसाला जो है हमारे यहाँ पर अच्छे से भुनने लगा है। इसका तेल भी जो है रिलीज़ हो गया है पूरा। मसाला जो है अच्छे से भुनने लगा है। अब मैं इसकी फ्लेम जो है हाई कर रखी थी मैंने, अब मैं लो कर दूंगी क्योंकि ये जो है अच्छे से भुन गया है। और मैं इसमें ऐड करूँगी फिर टमाटर। टमाटर जो है हमें मसाला जब भुन जाए जब ऐड करने हैं। और साथ ही मैं ऐड करूँगी इसमें हरी मिर्च। मैंने इसमें चार से पाँच हरी मिर्च काट ली है मोटे मोटे साइज़ में। आपको जो है अगर हरी मिर्च नहीं डालनी तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, या अगर आपको लाल नहीं डालनी तो आप इसमें हरी डाल सकते हैं। अब मैं इन चीज़ों को डाल के जो है अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको फिर थोड़ी देर तक भून लूँगी ताकि जो हमारे टमाटर और मिर्चें हैं वो अच्छे से गल जाएँ। हमने शुरू में टमाटर इसलिए ऐड नहीं करे, वो बिल्कुल प्यूरी बन जाते। पहले हमने मसालों की स्मेल निकाली है, लहसुन अदरक की, फिर अब हमने इसमें लास्ट में टमाटर ऐड किए हैं। अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से भुन चुका है, इसका ऑयल जो है सारा ऊपर आ गया है। ये इस ऑयल को हमें एक कटोरी में निकाल लेना है क्योंकि हम इसको छोलों के साथ पकाएंगे तो सारा ऑब्जॉर्ब कर जाएंगे chole इसका ऑयल, तो हम इसको एक कटोरे में निकाल के रख लेंगे ऑयल को। अब देखिए मैंने सारा ऑयल निकाल लिया है। मैं इसमें ऐड कर दूंगी उबले हुए chole. मैंने इसमें चार से पाँच सीटी लगाई है और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से गल चुके हैं, एकदम अच्छे से उबल गए हैं ये। और इसका जो पानी है वो हम फेंकेंगे नहीं, बाद में उसको हम यूज़ करेंगे। अब मैंने देखिए इसको अच्छे से मसाले मिक्स कर दिए हैं सारे छोलों को और इनको जो है अच्छे से पका लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी वही पानी जिसमें मैंने chole उबाले थे, क्योंकि इससे ही हम शोरबा रखेंगे। अगर आप ये पानी फेंक देंगे तो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा और जो इनका सारा प्रोटीन होता है छोलों का वो उबलने में इस पानी के साथ ही रह जाएगा। तो ये पानी हम इसमें ज़रूर ऐड करें। अब देखिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। अब मैं इसको जो है पंद्रह से बीस मिनट अच्छे से पका लूँगी। फिर आप देखेंगे कि जो इसका पानी था वो एकदम ग्रेवी सा बन चुका है और ये chole जो है अच्छे से गल चुके हैं, पक गए हैं अच्छे से। और आप देख सकते हैं इसमें जो है तरी का बिल्कुल भी नाम नहीं है। तो मैंने जो तेल निकाल के रखा था पहले से छोलों का वो इसमें मैं डाल दूंगी। अगर हम ये तेल नहीं निकालते तो हमें इसको ऊपर से बघारना पड़ता, क्योंकि सारा ऑयल जो है ये chole अब्जॉर्ब कर जाते हैं और बिल्कुल भी ऑयल का पता नहीं लगने देते हैं, तो इसलिए हमने इसको निकाल के रखा है। और आप देख सकते हैं अब ये डलने से कलर भी कितना अच्छा हो गया है इसका। अब मैं जो है इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी ऑयल को और छोलों को। और आप देख सकते हैं आप यहाँ पर रेडी हो चुके हैं हमारे chole, कितने बढ़िया बन के तैयार हुए हैं ये chole. अभी हमारे chole तो हो गए हैं रेडी। आप इसको किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं, चावल के, रोटी के, जो आपको पसंद हो। चावलों से बहुत अच्छे लगते हैं chole. अब लास्ट में मैं इसमें ऐड कर दूंगी धनिया पत्ती। ये मैंने बारीक कटा हुआ धनिया ले लिया है, इसको मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। धनिया जो है इसके टेस्ट को भी बढ़ाएगा और इसके कलर को भी बहुत ही अच्छा लगता है। धनिया किसी भी सब्जी में डाल दो। और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट में बताएं आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए bye and thanks for watching.